Welcome to PanaceaAajKal। आज हम डिस्कस करेंगे third week of June 2023 के Current Affairs के बारे में। हमारी आज की पहली न्यूज़ है Nehru memorial museum and library society, जिसका नाम चेंज करके रख दिया गया है prime minister museum and library society. यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट कंसिडर करने के लिए ये है कि ये जो नेहरू मेमोरियल म्यूजियम था, इसके जो वाइस प्रेसिडेंट हैं वो हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं जो एट प्रेजेंट हैं राजनाथ सिंह। तो उन्हों-, उन्होंने ही इस चीज़ का इनिशिएटिव लिया था कि हम इसका नाम चेंज कर देते हैं। तो अब नेहरू जी का नाम हटाकर इसका नाम प्राइम मिनिस्टर म्यूजियम रख दिया गया है। इसी के साथ आपने एक प्रधानमंत्री संग्रहालय भी देखा होगा, which is a museum dedicated to all the prime ministers of India, जो पिछले साल ही अभी रिसेंटली 21 अप्रैल को शुरू किया है, जिसको लोगों के लिए खोल दिया गया है न्यू दिल्ली। तो ये सारे इनिशिएटिव्स हो रहे हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर्स को रिकॉग्नाइज करने के लिए। नेक्स्ट हमारे पास न्यूज़ है, सेंटर ने लॉन्च किया है एक दक्षता course which is a collection of I got platform. तो आई गॉट कर्मा योगी का इस बार आपने हमारे बजट में भी जिक्र देखा होगा। सो ये बेसिकली जो हमारे गवर्नमेंट ऑफिसर्स हैं उनकी स्किल अपग्रेडेशन के लिए एक प्लेटफॉर्म बनाया गया है। तो अब हमारे प्राइम मिनिस्टर ने एक दक्षता कोर्स उसमें लॉन्च किया है जिसकी फुल फॉर्म रहेगी development of attitude knowledge skill for holistic transformation and administration. तो हमारे जो यंग प्रोफेशनल्स हैं, अगर आप भी आगे जाके किसी ऑफिसर फील्ड में जाएंगे तो वहाँ पर इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए आप अपनी स्किल डेवलपमेंट कर पाएंगे। तो ये हमारे, अ, बजट के रिलेटेड और इस साल हमारे इंडिया में एक बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम होने वाली है। नेक्स्ट हम बात करते हैं union minister of heavy industries ने लॉन्च किया है दुग्ध संकलन साथी मोबाइल ऐप। मिनिस्टर का नाम सबसे पहले देख लेते हैं, वो है डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे। तो उन्होंने it is developed and designed by Rajasthan electronics and instruments limited, which is a mini Ratna public sector enterprise. Important point है। तो ये करने क्या वाला है, ये एप्लीकेशन का पर्पस है बेसिकली मिल्क एंड उनसे रिलेटेड जो भी काम करते हैं, जो लोग मिल्क की प्रोडक्शन करते हैं, जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ काम करती हैं, विलेज लेवल से लेकर उनकी डिस्ट्रीब्यूशन होने तक पूरा का पूरा उसमें असिस्टेंस प्रोवाइड करेगा ये डेयरी फार्मर्स को। So this scheme is, this mobile app is particularly related with dairy farming sector of our country. Next हम बात करेंगे अरुणाचल प्रदेश चीफ मिनिस्टर जिन्होंने लॉन्च किया है अरुणपोल ऐप अपने सिटीजन्स के लिए। इसके अंदर आप बहुत सारी जो लॉस्ट की रिपोर्ट्स हैं, पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट्स हैं, ऐसी सारी चीज़ें ऑनलाइन कर पाएंगे in the state of Arunachal Pradesh. ये अभी इनिशियल फेज में 16 ऐसी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है। अगर आपको कोई हेल्पलाइन नंबर चाहिए, पुलिस के रिलेटेड कुछ भी आपको ऐसी इंपॉर्टेंट इमरजेंसी वाली अगर पुलिस को अप्रोच करना है तो उस ऐप के थ्रू आप अप्रोच कर पाएंगे। आगे हम बात करते हैं उड़ीसा के एक फेस्टिवल जिसका नाम है Raja festival, which is an agricultural festival, जिसको मिथुना संक्रांति भी कहा जाता है। ये 3 दिन लंबा सेलिब्रेट किया जाता है, 3 दिन तक सेलिब्रेट किया जाता है।
which celebrates womanhood. तो इसमें वुमेन आती हैं, एंजॉय करती हैं, कुछ ट्रेडिशनल डिशेस बनाई जाती हैं, कुछ गेम्स खेली जाती हैं, जैसे आप पिक्चर में भी देख सकते हैं वो स्विंग्स ले रही हैं। तो ये बेसिकली एग्रीकल्चर फेस्टिवल है जिस टाइम पे टाइम होता है राइस को सो करने का, तो उसकी खुशी में ये फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है। आगे हम बात करते हैं एफएसएसएआई जो ईट राइट स्टेशन का टैग देता है। तो ये हर महीने या एक दो महीने के बाद सरकार बताती रहती है हमें, लेकिन ये वाला हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि गुवाहाटी Railway स्टेशन पहला ऐसा स्टेशन है जिसको नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर Railways में ये स्टेटस दिया गया है फॉर टू ईयर्स। दो साल के लिए अभी उसकी वैलिडिटी रहेगी, अगर फिर से वो अच्छा परफॉर्म करेगा तो उसकी वैलिडिटी को बढ़ा दिया जाएगा। तो नॉर्थ ईस्ट का ये पहला स्टेशन है जिसको ईट राइट स्टेशन का टैग दिया गया है। ईट राइट स्टेशन उन्हीं स्टेशन को दिया जाता है जिनमें high quality and nutritious food passengers तक पहुंचाने की प्रोविजन होती है। आगे हम बात करते हैं यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने एक ड्राफ्ट रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया है जिसको इंडिया ने इंट्रोड्यूस किया था। तो बेसिकली इंडिया ने ये बोला था कि हम एक मेमोरियल वॉल बनाएंगे यूनाइटेड नेशंस में, जो पीस मेकर्स की डेथ हो जाती है या इन सब लोग जो हमारे पीस मेकिंग मिशंस में जाते हैं, जिन सोल्जर्स की डेथ होती है, उनको मेमोरी, उनकी मेमोरी में हम एक वॉल एस्टेब्लिश करेंगे। तो हमारे इंडिया से परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव रुचिरा कंबोज जाती हैं, तो आप पिक्चर में भी उनकी पिक्चर देख सकते हैं। तो उन्होंने ये रेजोल्यूशन वहाँ पर दिया था और यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने इसको एक्सेप्ट भी कर लिया है। तो ये इंडिया के लिए एक बहुत अच्छी चीज़ है। इंडिया की जो यूनाइटेड नेशंस में पोजीशन है वो स्ट्रांग होती हमें दिख रही है। आगे हम दो बात करेंगे दो अपॉइंटमेंट्स के बारे में। यूके ने पहली बार फर्स्ट वुमेन एनवॉय को अपॉइंट किया है टू पाकिस्तान, जिनका नाम है जेन मैरियट। इससे पहले वो काम कर चुकी हैं as high commissioner to Kenya और ये रिप्लेस करने वाली हैं डॉक्टर क्रिश्चियन टर्नर। नेक्स्ट है हमारे पास Nusrat Chaudhry. She has been confirmed as a first Muslim women federal जज इन यूएस हिस्ट्री। तो इंडियन अमेरिकन और ये सब तो हमने पहले सुन चुके हैं, इनके फर्स्ट रिकॉर्ड्स बन चुके हैं। ये पहली मुस्लिम वुमेन हैं जो यूएस की हिस्ट्री में फेडरल जज बनने वाली हैं। So Jane Marriott who has been appointed as first women envoy to Pakistan, और किसने अपॉइंट किया है? यूनाइटेड किंगडम्स में। And second is Nusrat Chaudhry जो कि फर्स्ट वुमेन फेडरल जज बन गई हैं। आगे बात करते हैं हमारे एक फॉरेन सर्विस एम्बेसडर सतीश चंद्रा। उन्होंने एक बुक लिखी है, बेसिकली अपनी लाइफ के ऊपर बेस्ड है, एक तरह से हम बायोग्राफी कह सकते हैं। उन्होंने जिस टाइम पे, जितने टाइम में इंडियन फॉरेन सर्विसेज में अपना काम किया है फॉर लाइक ऑलमोस्ट 50 decades. तो उसके बारे में उन्होंने इस बुक में लिखा है, जिस बुक का नाम है life well spent, 4 decades in the Indian foreign services. तो 40 साल का उनका करियर रहा था जिसमें उन्होंने अपना सारा एक्सपीरियंस इस बुक में शेयर किया है। नेक्स्ट बात करते हैं अ गुड न्यूज़, जिसमें इंडिया का इन्फ्लेशन रेट 2 साल में पहली बार इतना कम आया है in the month of May 2023। So data has been release by ministry of statistics, so it is a reliable data. हाँ, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के बारे में, जो कि कम हो गया है 4.25% के आसपास। पिछले साल जब हमने हमारा रेपो रेट बढ़ाना शुरू किया था उस टाइम पर हमारी इन्फ्लेशन 6 या 6 से ऊपर ही चल रही थी। हम 8.5% के पीक तक भी पहुंचे हैं। अब फाइनली रेपो रेट बढ़ाने की वजह से और बहुत सारे और एक्शंस जो हमारी गवर्नमेंट ने लिए हैं उसकी वजह से हमारे देश की consumer price index inflation is at 4.25%। Next हम बात करेंगे एक बहुत ही रिकॉर्ड ब्रेकिंग चीज़ जो एसबीआई ने की है। हमारी फाइनेंस मिनिस्टर को डिविडेंड का चेक हैंड ओवर किया है एसबीआई ने और ये अब तक का हाईएस्ट डिविडेंड है which is 5740 crore for the outgoing fiscal year. पिछले फिस्कल ईयर का जो, अ, एसबीआई ने फाइनेंस मिनिस्टर को डिविडेंड दिया है। डिविडेंड इज बेसिकली हमारी जो गवर्नमेंट है वो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज में इन्वेस्ट करती है, तो जो गवर्नमेंट का शेयर है उसका जो प्रॉफिट एसबीआई ने गवर्नमेंट को सबमिट किया है दैट इज़ 5740 करोड़। तो डिविडेंड का जो पेमेंट है वो उनके चेयरमैन, तो यहाँ पे हमें एसबीआई के चेयरमैन का भी नाम पता चल रहा है विच इज़ दिनेश कुमार खरा। तो ये अब तक का हाईएस्ट डिविडेंड है, मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ। तो ये बहुत ही एक अच्छी खबर है हमारे देश के लिए। आगे बात करते हैं हम शेर Bank के बारे में, which is a Russian based bank जो कि इंडियन रुपी अकाउंट अब इंट्रोड्यूस करने वाला है। तो आपके अभी आजकल एक टर्म सुनी होगी de dollarisation. So this is a one step further towards de dollarisation and also euro and dollar, जो दोनों ने अपनी मोनोपोली बना रखी है वर्ल्ड ट्रेड में, उसको अब सभी कंट्रीज डिमोट कर रही हैं, इंडिया भी कर रहा है। तो रशिया के ऊपर तो सैंक्शन लग चुके हैं, इसीलिए उनके पास तो और कोई ऑप्शंस बहुत कम बची हैं। तो इसीलिए वो Indian rupee and Chinese yuan की, अ, जो करेंसी है उसको यूज़ करने वाले हैं फॉर ट्रेड। तो 100 मिलियन रिटेल क्लाइंट्स को वो ऑलरेडी ये अकाउंट्स ऑफर कर चुके हैं। इससे पहले वो Chinese yuan and UAE currency के अकाउंट्स ऑलरेडी अपने Bank में होल्ड करते हैं। आगे बात करते हैं इंडिगो। इंडिगो जो कि एक एयरलाइन कंपनी है जिसने एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग ऑर्डर दिया है एयरबस को। तो एयरबस को 500 ए थ्री ट्वेंटी फैमिली एयरक्राफ्ट्स का ऑर्डर दिया गया है। तो पेरिस एयर शो हुआ था अभी रिसेंटली 2023 in third week of June, जहां पर इन दोनों के बीच में ये ऑर्डर प्लेस हुआ है। इससे पहले आपने सुना होगा एयर इंडिया जो टाटा ग्रुप ओन करता है उसने कुछ 420 एयरक्राफ्ट्स का ऑर्डर दिया था बोइंग एंड एयरबस कंबाइन।
अब इंडिगो ने सारा का सारा ऑर्डर एयरबस को दिया है। Next in the news we have 3-day G20 Agriculture Working Group meeting which is held in Hyderabad. 15 to 17 June के बीच बीच में किया गया है। इसको हेड किया है union minister of state Shri Chaudhary. Priority sectors हमारे एग्रीकल्चर के रिलेटेड क्या रहेंगे, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर कंसिडर करना। तो हमारा फर्स्ट पॉइंट है इसके अंदर food security and nutrition. Food security, सबको अच्छे से खाना मिलना चाहिए, जो पॉवर्टी स्ट्रिकन लोग हैं वहाँ तक भी हमने फूड की फैसिलिटी लेकर जानी है। एग्रीकल्चर को सस्टेनेबल बनाना है। सस्टेनेबल का यहाँ का मतलब ऑर्गेनिक भी हो सकता है, ये भी हो सकता है कि फ्यूचर जनरेशन के लिए हम सॉइल क्वालिटी को मेंटेन करके रखें। हम एक अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएंगे और डिजिटाइजेशन करेंगे। तो हर जगह में, हर फील्ड में डिजिटलाइजेशन तो एक पॉइंट हमेशा रहता ही रहता है। स्ट्रेंथनिंग इंफ्रास्ट्रक्चर में हम टेक्नोलॉजिकल चेंजेस भी ले सकते हैं, हम इसमें फार्मर्स के लिए क्रेडिट फैसिलिटीज़ भी इंक्लूड कर सकते हैं। So basically agriculture is the base जहाँ से पूरी दुनिया चल रही है। अगर एग्रीकल्चर अच्छा नहीं होगा so there will be malnutrition, famines in the world. तो उसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए इस पूरी मीटिंग में डिस्कशन की गई है। आगे बात करेंगे नीति आयोग एंड यूनाइटेड नेशंस, जिन्होंने अभी आपस में एक फ्रेमवर्क साइन किया है, जिस फ्रेमवर्क का नाम है United Nation Sustainable Development Cooperation Framework, जो कि काम करेगा 2023 टू 2027। अब इसके अंदर बात किन किन चीज़ों की की जाएगी, किन एरियाज पे फोकस किया गया जाएगा, वो है gender equality, youth empowerment, human rights and overall sustainable development. तो यहाँ पर एक टर्म दिमाग में आती है, आपके भी शायद आई होगी, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, जो कि पूरा वर्ल्ड फॉलो कर रहा है अंडर एजेंडा 21 फ्रॉम 2015 टू 2030। तो ये जो अभी सारी टर्म्स मैंने बोली हैं, जेंडर इक्वालिटी, ह्यूमन राइट्स, ये सारी की सारी सस्टेनेबल डेवलपमेंट्स का पार्ट हैं। So whole of the world is directed together towards agenda 21 and sustainable development goals. तो नीति आयोग हमारे देश का थिंक टैंक, जिसने प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस किया था, वो अब यूनाइटेड नेशंस के साथ मिलकर इंडिया में सस्टेनेबल डेवलपमेंट कैसे हो सकती है उस चीज़ के ऊपर बात करेगा और पूरा एक फ्रेमवर्क उस चीज़ के लिए बनाया गया है। नेक्स्ट हम बात करते हैं आईपीएस ऑफिसर रवि सिन्हा, जिनको new chief of raw appoint किया गया है। तो रॉ हमारी बेसिकली एक्सटर्नल इंटेलिजेंस एजेंसी है, जिसकी फुल फॉर्म है research and analysis wing. Sinha take over कर रहे हैं समंत कुमार गोयल जी से, who is completing his 4 year terms on June of thirtieth. तो जो ऐसी मेजर अपॉइंटमेंट्स होती हैं, किसी भी कमीशन की अपॉइंटमेंट होती है, किसी डिपार्टमेंट की हेड की अपॉइंटमेंट होती है, तो वो की जाती है by the appointments committee of the cabinet. तो appointments committee of the cabinet ACC ने इनकी टेन्योर रखी है दो साल के लिए, तो अब ये उसको टेक ओवर करने वाले हैं। Next we have a book from Ramachandra Guha, जिनको अभी रिसेंटली एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड प्राइज दिया गया है। बुक का नाम है rebels against the Raj, western fighters for Indian freedom. तो ये जो प्राइस है ये बेसिकली ऑटोबायोग्राफिकल अकाउंट्स को ही दिया जाता है। रामचंद्र गुहा का नाम आपने ज़रूर सुना होगा, he is a very famous historian of India. तो उन्होंने इस बुक में उन वेस्टर्न फाइटर्स के बारे में मेंशन किया है जिन्होंने इंडियंस की हेल्प की थी इंडिया को इंडिपेंडेंस दिलाने में। तो इस अवार्ड में उनको 5000 euros as a prize money दिया गया है and also a copy of the memoir जो भी वो इशू करते हैं। और ज्यूरी को जिन्होंने ये दिया है प्राइस वो चेयर कर रहे थे रॉय फॉस्टर। नेक्स्ट बात करते हैं एक ग्लोबल स्लेवरी इंडेक्स जो अभी रिसेंटली पब्लिश किया गया है, जिसने पब्लिश किया है इस ऑर्गेनाइजेशन का नाम है Walk Free, which is a human right organisation. तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये जो डाटा यूज़ करती है organisation for this index, that data is release by International Labour Organization which works under United Nation, so data is quite reliable. तो ये फिफ्थ एडिशन है इस इंडेक्स का और ये बेस्ड है 2022 के एस्टिमेट्स के ऊपर। अब यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे तो डाटा तीन तरह से रिलीज किया गया है। सबसे पहले है मोस्ट प्रेवलेंट, इसका मतलब है कि प्रेवलेंस रेट कितना है, कितने प्रतिशत तक आपके देश में स्लेवरी, मॉडर्न स्लेवरी एग्जिस्ट कर रही है। तो नंबर वन में उसमें undoubtedly there is North Korea, then there are two African countries Eritrea and Mauritania. और लीस्ट में आप देखिए सबसे ऊपर है स्विट्ज़रलैंड, नॉर्वे, जर्मनी। तो स्विट्ज़रलैंड, नॉर्वे, जर्मनी का जो नाम है वो हैप्पीनेस इंडेक्स में सबसे ऊपर आता है और मॉडर्न स्लेवरी में सबसे नीचे। और नॉर्थ कोरिया का नाम स्लेवरी में सबसे ऊपर क्यों आता है ये मेरे को डिटेल में बताने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा एक थर्ड टाइप ऑफ डाटा इस इंडेक्स ने रिलीज़ किया था जो ये कहती है कि मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल, मतलब in terms of number of people, number of heads, कितने लोग हैं जो मॉडर्न स्लेवरी में एग्जिस्ट कर रहे हैं। तो इसमें नंबर वन पर आया है इंडिया, सेकेंड नंबर पे है चाइना एंड थर्ड पे है नॉर्थ कोरिया। तो इंडिया एंड चाइना के सबसे ऊपर आने का रीज़न एक इनकी मैसिव अमाउंट ऑफ पॉपुलेशन भी है, क्योंकि यहाँ पे हम पॉपुलेशन हेड काउंट कर रहे हैं तो उसके प्रपोर्शन में अगर कम भी होगा ratio in terms of percentage तब भी हमारा काउंट ज़्यादा आ जाएगा। तो इसलिए India is on number one and China is on number two. Next हम बात करते हैं नेशनल वाटर अवार्ड्स जो कि दिए गए हैं by the vice president of India Shri Jagdeep Dhankhar. तो ये फोर्थ हमारे देश के नेशनल वाटर अवार्ड्स हैं जो कि दिए गए हैं at Vigyan Bhavan in New Delhi. तो इसमें 41 टोटल विनर्स थे जो कि अलग-अलग कैटेगरीज में जिनको अवार्ड दिया गया है। हमारे लिए दो चीज़ें सबसे इम्पॉर्टेंट हैं। पहला बात तो ये कि बेस्ट स्टेट में किसको अवार्ड दिया गया है, तो वो स्टेट है मध्य प्रदेश।
दूसरा है बेस्ट इंडस्ट्री का अवार्ड किसको दिया गया है, that is NTPC Barauni. तो ये दो चीज़ें तो आप हमेशा याद रखिए। तीसरी एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो सेम इवेंट में हुई थी वो है कि हमारे वाइस प्रेसिडेंट जी ने एक फिल्म एनिमेटेड मूवी रिलीज़ की है जिसका मैस्कॉट है Piku, to promote water conservation. तो यहाँ पर हमारे लिए ये भी इम्पॉर्टेंट है कि अवार्ड दिए किसने हैं। दो मेन कैटेगरी जो मैं आपको बता चुकी हूँ, and also this mascot which is to promote water conservation in India, जिसका नाम रखा गया है Piku. Next we have a Vaibhav fellowship programme which is announced by ministry of science and technology. Vaibhav की फुल फॉर्म है वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक फेलोशिप प्रोग्राम। तो फेलोशिप प्रोग्राम इज बेसिकली जब रिसर्च करने के लिए आप किसी यूनिवर्सिटी के साथ एज अ फेलो काम करते हैं। तो हमारा जो स्टेम डायस्पोरा है, स्टेम की यहाँ पर फुल फॉर्म है साइंस टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स, और डायस्पोरा का मतलब है वो individuals who are born brought up in India but now they are resident of other countries. तो जो भी ऐसे इंडियन हमारे हैं जो फॉरेन कंट्रीज़ में अभी इस टाइम रहते हैं और साइंस टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स के फील्ड में काम कर रहे हैं, उन सब के लिए एक फेलोशिप प्रोग्राम लॉन्च किया गया है ताकि वो यहाँ पर आएँ, हमारे हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में आकर इस फेलोशिप प्रोग्राम के तहत रिसर्च करें। So this is basically to promote partnership with all those diaspora और इंडिया में जो रिसर्च है उसके, अ, लेवल को बढ़ाने के लिए। So in the initial phase 75 selected fellows would be invited under this programme जो अलग-अलग फील्ड्स में काम करेंगे, लेकिन यहाँ पर कंडीशन यही रहेगी that they should be diaspora of Indian, uh, of Indian citizens only. आगे हम बात करते हैं, there is a mascot which is launch for thirty seventh edition of Indian national games. तो इस मैस्कॉट का नाम रखा गया है मोगा और ये लॉन्च किया गया है by Goa chief minister Pramod Sawant और उन्होंने इसको रिलीज़ किया है doctor Shyama Prasad Mukherjee stadium which is located in Goa only. तो इसके अंदर अलग-अलग कॉम्पिटिशन्स होते हैं अलग-अलग जगह पर, जो 43 टोटल एरियाज़ में, अ, कॉम्पिटिशन कराए जाते हैं। One very important thing to consider here is कि हमारे पंजाब का जो गतका है which is a traditional martial art form, वो भी इस साल इंडियन नेशनल गेम्स में परफॉर्म किया जाएगा और उसके लिए कम्पीट किया जाएगा। तो ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है याद रखने के लिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं स्पोर्ट्स के बारे में। सबसे पहला हमारे पास है India lifted the intercontinental cup. Intercontinental basically 4 nations का एक फुटबॉल टूर्नामेंट होता है जिसमें लेबनान, इंडिया, वुआंतोनो एंड मंगोलिया चार कंट्रीज इन्वॉल्व रहती हैं। तो इस साल इसका जो फाइनल मैच है वो हुआ है Kalinga stadium in Bhubaneswar from 9 to 18 June 2023, जिसमें इंडिया ने लेबनान को हराया है और इंडिया इसमें जीत प्राप्त करके आया है।
दूसरा हमारा है इंडोनेशिया ओपन 2023, जिसमें सात्विक साईराज एंड चिराग का जो अभी ये, अ, मेन डबल्स में हमेशा चैंपियनशिप में जाते हैं और ये यहाँ से जीत कर आए हैं। इन्होंने हराया है मलेशिया की टीम को जो पिछले साल इस चैंपियनशिप को जीती थी। तो ये जो कंपटीशन था ये हुआ है in Jakarta Indonesia from thirteen to eighteen June. तो ये दोनों हमारे देश के बहुत ही अच्छे बैडमिंटन प्लेयर्स हैं जो मोस्टली जिस भी कंपटीशन में जाते हैं इंडिया के लिए लॉरेंस हासिल करके लाते हैं। आगे हम बात करेंगे इंडिया के एक बहुत ही major event international yoga day 2023 which is celebrated on twenty first of June every year. तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि 2014 में इंडिया ने यूनाइटेड नेशंस में ये बात बोली थी कि हम ट्वेंटी फर्स्ट जून को as international day of yoga recognise करेंगे। तो यूएन ने उस बात को माना था और अब पूरी दुनिया जो यूनाइटेड नेशंस के अंडर है, जो उसके साथ एसोसिएटेड है, वो इस दिन को एज योगा डे सेलिब्रेट करती है। तो हमारे प्राइम मिनिस्टर इस साल यूनाइटेड नेशंस हेडक्वार्टर गए थे और उन्होंने वहाँ पर लोगों में योगा का एंथुसियाज्म बढ़ाया है। इंडिया में जो योगा की सेलिब्रेशंस थी those were headed by our vice president Jagdeep Dhankhar. इस साल हमने मोटो रखा है योगा फॉर वासुदेवा कुटुंबकम। तो वासुदेवा कुटुंबकम हमारा जी ट्वेंटी का भी थीम है, तो हमें योगा को भी इसी के साथ इस बार अटैच किया है। Ministry of youth affairs and sports ने जो योगा महोत्सव सेलिब्रेट किया है वो इस साल किया है मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम। तो 9 साल हो चुके हैं हमें जब तक यूनाइटेड नेशंस ने ये रिकॉग्नाइज किया था कि हम योगा डे मनाएंगे। Twenty first June, I I would like to mention that twenty first June is solar summer solstice, मतलब साल का वो दिन जो सबसे लंबा दिन माना जाता है। इसी के अलावा एक योगा डे से रिलेटेड ही हमारे पास एक और न्यूज़ है कि Indian navy and ministry of AYUSH ने मिलकर एक एक्सरसाइज, एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया था जिसका नाम रखा गया था ओशन रिंग ऑफ योगा। तो इसमें 3500 नेवल पर्सोनल, आप इस पिक्चर में अगर देखेंगे तो जो ऑरेंज कलर का आपको एक रिंग बनता हुआ दिख रहा है, तो ये बेसिकली वो सारा एरिया है जो इंडियन नेवी ट्रेवल करने वाली है अपने 19 इंडियन नेवल शिप्स में। ये सारे हमारे वो फ्रेंडली नेशंस हैं जिनके साथ इंडिया के बहुत सालों से बहुत अच्छे रिलेशन हैं। तो इन सभी जगह पर इंडियन नेवी जाएगी और लोगों में योगा का एंथुसियाज्म बढ़ाने की कोशिश करेगी, उनको अवेयर करेगी कि कैसे योगा आपके हेल्थ, आपकी मेंटल हेल्थ, आपकी फिजिकल हेल्थ के लिए कितना इंपॉर्टेंट है। So this is a very very different and major thing that is associated with India related to Indian, uh, related to International Yoga Day. इसी के साथ एक और सेंटर ने चीज़ इंट्रोड्यूस की है जिसे बोला जाएगा वाई ब्रेक। वाई ब्रेक मतलब योगा एट ऑफिस चेयर। तो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष, आयुष की full form I would like to revise, Ayurveda, yoga, naturopathy, Unani, Siddha and homeopathy. तो ये बेसिकली इस चीज़ के लिए है कि काम करते करते जब आप थक जाएंगे, you need to relieve your stress, rejuvenate your energy level, तो उसके लिए आपको सिंपल कुछ योगा की प्रैक्टिसेस कराई जाएंगी। तो उसको हम वाई ब्रेक का नाम देने वाले हैं। जैसे लंच ब्रेक मिलती है तो ऐसे एक योगा ब्रेक मिली जाएगी according to the government of India.
So these were all your current affairs of third week of June. बने रहिए हमारे साथ हमारे यूट्यूब चैनल पर।
पनेशिया ट्यूटर लाया है एक एजुकेशन प्लेटफॉर्म जहां पर अलग-अलग कोर्सेस जैसे कि IAS, PCS, UGC NET, SSC और बैंकिंग एग्जाम्स के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन क्लासेस की सुविधा उपलब्ध है। Comprehensive coverage of all the subjects through quality video lectures,
है एप्टीट्यूड का topic that is blood relation, uncle's only daughter.
He took the throne. तो जो थ्रोन पे एम्परर बैठते थे वो अपने साथ ले गए। Kohinoor diamond, the world famous Kohinoor diamond, वो भी मुगल ट्रेजरी से ले गए।
फिर आया इकोनॉमिक प्रैग्मेटिज्म, यानी कि चाहे हमारे आपसे झगड़ा भी है तो भी हम आपसे व्यापार कर रहे हैं। जैसे चाइना है, हमारा झगड़ा होते हुए भी हम उससे व्यापार कर रहे हैं।
PDF notes और उनसे जुड़े हुए रेलेवेंट एमसीक्यूज, साथ ही साथ comprehensive mock tests. So join Panacea Tutor for your successful and bright future.